Hey, hello friend, this is Swadhin and welcome to our channel sd global biotech. So दोस्तों आ, आपको पता ही होगा कि कोविड नाइन्टीन सिचुएशन के चक्कर में बहुत सारे प्रॉब्लम थे लाइफ में। ऑफिस का भी काम था, इसके लिए बहुत ज़्यादा वीडियो में नहीं बना पाया। तो बहुत सारे क्वेश्चंस आ रहा था मुझे डिसॉल्व ऑक्सीजन के बारे में, क्योंकि मुझे पर्सनली फील होता है कि Biofloc fish farming में या कोई भी fish farming में जो जो सबसे जो इम्पोर्टेंट जो टॉपिक है वही है डिसॉल्व ऑक्सीजन। अगर आपका dissolved oxygen या ऑक्सीजन कंसंट्रेशन या ऑक्सीजन सैचुरेशन पानी का ठीक से मेंटेन रहा तो आपका कल्चर 90% सक्सेस है। अगर आप Biofloc को अगर आप दो दो हिस्से में डिवाइड करते हो, 90% रहेगा आपका dissolved oxygen, बाकी का 10% आपका रहेगा हर कुछ। तो आपके Biofloc सक्सेस या फेलियर के पीछे dissolved oxygen का एकदम इम्पॉर्टेंट रोल है। ठीक है दोस्तों, तो कुछ जो चीज़ है मैं सारे बेसिक चीज़ पे मैं डिस्कस करूंगा। ठीक है, तो इसके ऊपर आपको क्वेश्चन आ सकता है तब कमेंट बॉक्स में लिखना, मैं ट्राई करूंगा उसका आंसर देने के लिए। सो, दोस्तों, अगर आपको पूछा जाता है कि dissolved oxygen क्या है, I think जो लोग बहुत सारे कल्चर ले चुके हैं उनके लिए ज़्यादा ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं होगा, बट जो लोग बिगिनर है प्रॉब्ली उनको बहुत ज़्यादा सपोर्ट करेगा ये वीडियो। तो dissolved oxygen मतलब वही है जो ऑक्सीजन पानी में डिसॉल्व फॉर्म में रहता है, उसका जो मॉलिक्यूल्स होता है जो पानी में डिसॉल्व फॉर्म में रहता है, जो मछली उसको एब्जॉर्ब कर सकता है। ठीक है, कुछ कुछ मछली डायरेक्टली एयर से ऑक्सीजन लेता है, जो आपके जो ऑर्गन कुछ ब्रीदर मछली है, और जो मेनली जो गिल ब्रीदर मछली है इसके लिए dissolved oxygen का ज़रूरत बहुत ज़्यादा है। ठीक है, तो अगर आप देखते हो कि अगर dissolved oxygen जो पानी में है, जो आपके Biofloc टैंक में है या आप तालाब में है, स्पेशली कहाँ से आता है। ठीक है दोस्तों, तो इसमें मेन होता है कि आपके जो एटमोसफेयर होता है, जो सराउंडिंग्स होता है, ठीक है, एयर्स होता है। ठीक है, जैसे अगर आप देखते हो ये आपका पानी है, जब ये जो एयर होता है जब पानी के ऊपर जब ये घूमता है तभी ये पानी के साथ मिक्स हो जाता है। उसके बाद जो फोटोसिंथेसिस होता है, ठीक है, आपके पानी पे अगर आप Biofloc टैंक लेते हो उसमें बहुत सारे एल्गे अगर होते हैं या आपके फाइटोप्लैंक्टन होते हैं या आपके तालाब में तो भर भर के होता है, तो ये एक फोटोसिंथेसिस एक्शन करता है जो मैं डिटेल्स में नहीं बताऊंगा, इसमें आपको है, आप देख लो। तो उसमें भी ऑक्सीजन ऐड होता है। और तीसरे क्या होता है, हम लोग सुपरफिशियल जो आर्टिफिशियल ऑक्सीजन देते हैं, जो हम एयर पंप लगा के ऑक्सीजन देते हैं, उस पर भी हम dissolved oxygen क्रिएट करते हैं पानी में।
ठीक है। तो ये हम मेन चीज़ होता है कि हम डिजॉल्व ऑक्सीजन इसको पानी को हम देते हैं। एक है आपके सराउंडिंग्स एयर जो नेचुरल का एयर है, उसके बाद है आप जो पंप एरिएशन दे के हम देते हैं। तीसरा है फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया जो एल्गेस होते हैं, ठीक है, ब्लू ग्रीन एल्गे और बाकी जो एल्गे होते हैं, ये आपके ऑक्सीजन क्रिएट करते हैं, ठीक है। और कुछ कुछ चीज़ दिखा जाता है ना, ये हमें डिस्कस करूंगा। अगर आप देखते हो ना, जो जब गर्मी के टाइम पे होता है ना, तो मछली को ज़्यादा ऑक्सीजन चाहिए होता है। क्यों ऑक्सीजन चाहिए होता है? क्योंकि उसका मेटाबॉलिक रेट बहुत बढ़ जाता है। तो आपको ये चीज़ आपको देखने को मिलेगा, गर्मी में डिजॉल्व ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट बहुत ज़्यादा है और ठंडी में बहुत कम है, ठीक है। तो अगर आप देखते हो ना, ये जो डिजॉल्व ऑक्सीजन है, तो ये जनरली कौन कौन यूज़ करता है? सिर्फ मछली यूज़ करता है? नहीं, मछली तो यूज़ करता है, मछली के साथ साथ आपके जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं, ठीक है, या आपको जो फाइटोप्लैंक्टन होते हैं कुछ कुछ, ठीक है, ये भी ऑक्सीजन लेता है। अगर आप देखते हो मछली तो ऑक्सीजन लेता है, उसके बाद आपको जो हेटेरोट्रॉफिक बैक्टीरिया है ये भी ऑक्सीजन लेता है, ठीक है। इसके बाद अगर आपके एल्गे रहता है, वो रात को ऑक्सीजन कंज्यूम करता है, वो भी आपका ऑक्सीजन लेता है। जो जू प्लैंकटन है, ठीक है, इनको भी ऑक्सीजन का रिक्वायरमेंट होता है, ठीक है। तो ऑक्सीजन का रिक्वायरमेंट हर तरह से टैंक में होता है, ऐसे नहीं सिर्फ मछली सिर्फ आपका ऑक्सीजन खाता है, पीता है या एब्जॉर्ब करता है, ठीक है। तो आपके जो तालाब होते हैं, ठीक है, या आपके जो Biofloc टैंक है, तो आपको क्या लगता है कि उसमें ऑक्सीजन हर जगह पे सेम रहता है? ये कभी नहीं हो, हो सकता है, ठीक है। स्पेशली जब तालाब जब आता है ना, उसमें आप एक जोन होता है, ठीक है, जिसको क्या बोलते हैं, थर्मोक्लाइन जोन। ये जो थर्मोक्लाइन जोन होता है ना, इधर से ही जो ऑक्सीजन का सैचुरेशन होता है ना, उसमें डिवाइड होता है। जो सरफेस वाला एरिया होता है, क्योंकि उसमें आपको डायरेक्टली क्लो फोटोसिंथेसिस होकर ऑक्सीजन आता है, इससे हवा से ऑक्सीजन आता है, इसलिए ऊपर लेयर का सैचुरेशन बहुत ज़्यादा होता है। और जहाँ पे थर्मोक्लाइन जोन होता है, जहाँ पे ऑक्सीजन सैचुरेशन डिवाइड होता है, पानी का टेम्परेचर डिसाइड होता है, अलग होता है, और नीचे डिकम्पोजिशन होता है, आपके जो मछली का पॉटी वगैरह जाता है, मछली का जो अनयूज्ड फीड होता है, ये जाके उसमें डिकम्पोस्ट होता है, उस पर भी आपको बैक्टीरियल जो डेंसिटी होता है वो भी नीचे थोड़ा ज़्यादा होता है, तो इसमें आपको ऑक्सीजन ज़्यादा यूज़ होता है। तो नीचे वाला लेयर पे ऑक्सीजन हर टाइम कम होता है और ऊपर वाला लेयर पे ऑक्सीजन ज़्यादा होता है। जो बीच वाला लेयर होता है उसको एक जोन बोलता है, जिसको थर्मोक्लाइन जोन बोलता है। ये समुंदर में बोलो या आप रिवर में बोलो या पॉन्ड में बोलो, ये बहुत ज़्यादा होता है। बीएफटी टैंक में ये जोन भी क्रिएट होता है, ये बहुत विजिबल नहीं होता है, बट उसमें भी ये जोन रहता है। तो दोस्तों, हम लोग जब एरिएशन देते हैं, ठीक है, हम लोग आइदर उसमें एयर ऑक्सी ट्यूब यूज़ करते हैं, ठीक है, नहीं तो हम लोग जो जो स्टोन होते हैं, ठीक है, वो स्टोन हम लोग यूज़ करते हैं। तो मेन इसमें क्या डिपेंड करता है पता है कि सिर्फ आपके जो बबल आ रहा है, बबल आ रहा है तो आपको डिजॉल्व ऑक्सीजन जा रहा है, हाँ ये पार्शियली है, बट उस बबल के साइज पे ऊपर भी बहुत सारे चीज़ डिपेंड करता है। जनरली आपको दिखाया जाता है ना, जितने भी आपके बबल होते हैं, जितने भी जो पोर्स होते हैं, जो जिसमें छेद रहता है ट्यूब पे या आपके जो स्टोन पे, जितना छोटा होगा, जितना बारीक होगा, उतना डिजॉल्व ऑक्सीजन आपको ज़्यादा आएगा। जनरली बहुत सारे स्टडीज में पाया गया है जो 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 पोर जो होल होता है ना, उसका साइज जो 0.3 से 0.8 mm होता है, ये सबसे अच्छा रहता है और ये आपके एयर ऑक्सी ट्यूब में रहता है ये। और इस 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 पे इसके सिचुएशन में क्या होता है, जितने भी आपको एयर पे आ, पानी पे एयर आता है उसको 70% ऑक्सीजन कंटेंट पानी में होता है, सिर्फ तीस परसेंट ही उसमें जो बुरबुरा होकर बाहर आ जाता है, उतना खराब होता है। 70% आपको एब्जॉर्ब हो जाता है वाटर में। बट जिनका जो जो होल, जो स्टोन वाला, जो एयर स्टोन का जो होल जिसमें बड़ा है, जैसे तीन एम एम पकड़ो या पाँच एम एम पकड़ो, इस टाइप के जो एयर स्टोन्स होता है उसमें क्या होता है कि जितने आप एयर देते हैं उसमें सिर्फ तीस परसेंट ही ऑक्सीजन आता है, सत्तर परसेंट आपका ऑक्सीजन हवा पे फिर से निकल जाता है। तो जितना बारीक होल रहेगा, जितने बारीक बबल्स रहेगा, उतना ऑक्सीजन के लिए अच्छा है और वही हमको देना है। तो मतलब आपको स्टोन चाहिए कि एयर ऑक्सी ट्यूब है, कंप्लीटली आपको एयर ऑक्सी ट्यूब पे जाना चाहिए, क्योंकि उसका जो पोर, जो छोटे छोटे जो बारीक बारीक होल होते हैं वो बहुत माइक्रो बबल्स क्रिएट करते हैं, जो आपको डिजॉल्व ऑक्सीजन ज़्यादा देता है आपको पानी में। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आपके दिमाग में आ सकता है कि भाई मेरे Biofloc टैंक के लिए या तो पॉन्ड के पॉन्ड कल्चर के लिए हमको एक्चुअली कितने ऑक्सीजन चाहिए होता है, ठीक है, मतलब how much DO is required, ठीक है। अगर आप इस डायग्राम को ठीक से देखते हो तो आपको ये समझ में आ जाएगा। जनरली क्या होता है ना, जहां पे भी आपको जो जो डिजॉल्व ऑक्सीजन, उसको हम पैरामीटर कैसे मापते हैं, पीपीएम, ठीक है, पार्ट्स पर मिलियन, ठीक है। आपको आपको किट भी आ जाता है मापने के लिए, या आपको बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट आता है। हाना इंस्ट्रूमेंट का जो डीओमीटर होता है वो बहुत अच्छा होता है, उसको एक्यूरेट रिजल्ट देता है, और बहुत सारे ऑक्सीजन मीटर है जो मार्केट में अवेलेबल है। तो उसमें आपको क्या देखा जाता है कि जहां पे भी आपको डिजॉल्व ऑक्सीजन, ठीक है, आठ से लेकर दस तक है, उसमें आपको एक्सट्रीमली हाई डेंसिटी पे आप उस पर कल्चर कर सकते हो, उसमें आपको ग्रोथ भी अच्छा आता है, मेटाबॉलिज्म भी मछली का अच्छा रहता है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होता है। और जो जोन होता है, ठीक है, छः से सात तक, ठीक है, ये एक्सेप्टेबल जोन होता है, ठीक है, ठीक ठाक ग्रोथ होता है, बट बहुत एकदम किंग साइज नहीं है। बट जो DO का जो लेवल है चार से लेकर पाँच तक, ये एक्चुअली स्ट्रेसफुल जोन होता है, इस पे मछली बहुत स्ट्रेस में रहता है, इसका ना मेटाबॉलिज्म अच्छा होता है। अभी मेटाबॉलिज्म एनाबॉलिज्म क्या है नहीं है इस पर नहीं जाता, उसका मेटाबॉलिज्म बहुत धीमा होता है, इसलिए मछली का ग्रोथ कम होता है।
तो मतलब ये चालीस ये चालीस परसेंट ऑक्सीजन सैचुरेशन सैचुरेशन से लेकर पचास परसेंट जो ऑक्सीजन सैचुरेशन वाला जो एरिया होता है उसमें स्ट्रेसफुल लाइफ रहता है। जहाँ पे भी तीस परसेंट से ज़्यादा जाता है ऑक्सीजन सैचुरेशन, मतलब ये तीन से नीचे आता है, तभी मछली का मोर्टेलिटी चालू होता है। तो अगर आप देख रहे हो कि आप उल्टा पुल्टा पंप यूज़ कर रहे हो, एयर पंप, और आपका एरिएशन ऑक्सीजन कभी भी चार पे रहता है, पाँच पे रहता है, और आपके टैंक में एल्गे भी बहुत है, तो आप पक्का मान के मान के चलो रात के टाइम पे आपका ऑक्सीजन तीन के आसपास आ जाएगा या नीचे आएगा और आपका मोर्टेलिटी चालू होगा, ठीक है। तो ये बहुत रिस्की है। तो डिजॉल्व ऑक्सीजन स्पेशली रात को आपको बहुत ध्यान से देखना है और इस पर आपको फोकस रखना है। और कभी भी आप ट्राई करो आपका डिजॉल्व ऑक्सीजन आठ से लेकर दस के बीच में रहे, बारह तक भी चल सकता है, ठीक है, आठ से बारह तक भी चल सकता है, ठीक है। बट आप ये तीन चार पाँच इस इस टाइप में रखने की गलती मत करो। पाँच रखते हो स्ट्रेसफुल लाइफ रहता है, फिर रात को कभी डिजॉल्व ऑक्सीजन कम होता है, चार पे आता है, तीन पे आता है, तो मछली को बीमारी चालू होता है, मेटाबॉलिज्म बंद होता है, आपके बैक्टीरियल बैक्टीरिया में भी प्रॉब्लम होता है उसके ग्रोथ में, आपका मछली तो ऐसे ही मर ही जाता है, ठीक है दोस्तों। सो दोस्तों आपको एक सिंपल सा उदाहरण देता हूँ, ठीक है। आ, एक टेम्परेचर कितना डिपेंड करता है। सपोज आपके पास Biofloc टैंक है, ठीक है, ये जितने भी मैं डेटा बोल रहा हूँ ये सारे प्रूवन डेटा है। सपोज आपके पास Biofloc टैंक है, रफली आप समझ के चलो, उस पर अगर आपके पानी का टेम्परेचर है दस, सेम वाटर, तो उसका आपका DO आएगा ऑलमोस्ट 11.3, ठीक है। उस टेम्परेचर को अगर आप बढ़ा के 20 कर देते हो तो 11.3 घट के 9.1 हो जाता है। उसका टेम्परेचर और से इंक्रीज कर देते हो, 30 कर देते हो, सेम वाटर का सेम क्वांटिटी, तो आपका DO कम घट के सात पॉइंट सेवन पॉइंट सिक्स हो जाता है। उस पानी को अगर आप जीरो पे लेके जाते हो तो आपका DO बढ़ के 14.6 हो जाता है। मतलब आपका टेम्परेचर पे कितना DO depend करता है, ये आप चीज़ देखो। जब भी मैं बोलता हूँ ना oxygen saturation saturation on an average रफली जब भी आपको मैं बोलूँगा हंड्रेड परसेंट एयर सैचुरेशन है आपके वाटर और 21 डिग्री सेंटीग्रेड एक जो स्टैंडर्ड होता है, तो आपका DO आप पकड़ के चलो 9 के आसपास है, 9-10 है। और अपना जो इंडियन क्लाइमेट जो पानी का टेम्परेचर होता है 21, 22, 25, 30, 32, तो 9 से लेके 11, 10, 12 इतना तक है, तो आपका जो ऑक्सीजन सैचुरेशन है ऑलमोस्ट है 100% है, ये आप पकड़ के चलो इंडियन कंडीशन में। दोस्तों छोटे छोटे बहुत सारे रिसर्च हुआ है, क्योंकि हम लोग भी तो रियल टाइम fish कल्चर कर ही रहे हैं, तो उसमें पता चला है कि आपका अगर ऑक्सीजन सैचुरेशन 100% होता है ना, तो ये मछली के हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है, ठीक है। अगर ये सैचुरेशन 30%, 40%, 50% होता है तो मछली का ग्रोथ होगा ही नहीं, उसका उसका मेटाबॉलिज्म प्रॉपरली काम ही नहीं करेगा। तो मेटाबॉलिज्म अगर काम नहीं करेगा तो उसका मछली का ग्रोथ होने का चांस है ही नहीं अच्छे से।
एक टर्म होता है हाइपोक्सिया। हाइपोक्सिया क्या होता है? मतलब जब आपके ऑक्सीजन डिप्लीट हो जाता है, कम हो जाता है, तो जब हाइपोक्सिया होता है ना, तो ये जब 30 परसेंट चालीस परसेंट ऑक्सीजन सैचुरेशन होता है, इसमें क्या क्या प्रॉब्लम होता है, मछली क्यों मरता है, उसमें मेटाबॉलिज्म किस टाइप से होता है, इसको आप पॉज करके पढ़ लो, तो मैं इस इतना डिटेल्स पे नहीं जाता हूँ, तो आपको पता चलेगा कि बहुत सारे दिक्कत होता है अगर आपके DO dissolve oxygen thirty percent saturation होता है, इसका आसपास होता है या कम हो जाता है, या फोर्टी फिफ्टी परसेंट में भी बहुत सारे प्रॉब्लम होता है दोस्तों। और दूसरा एक कंडीशन जिसको बोलता है हाइपर ऑक्सिया, मतलब हाइपर मतलब ज़्यादा, अगर आपका डिजॉल्व ऑक्सीजन लेवल बहुत ज़्यादा हो जाता है 140 परसेंट से लेकर 300 परसेंट, तो भी मछली में बहुत सारे प्रॉब्लम होता है, ठीक है। उसमें भी मछली को आपको मोर्टेलिटी होता है, उसके ब्लड सर्कुलेशन में बहुत सारे प्रॉब्लम्स होते हैं, मैं इतना डिटेल्स में नहीं, नहीं मैं जाता हूँ। उसका ब्लडर में एयर घुस जाता है, ठीक है दोस्तों। उसके बाद मछली को और क्या प्रॉब्लम होता है मैं आपको बोलता हूँ। इसमें और एक जो कॉमन प्रॉब्लम होता है ना, उसको बोलते हैं आपके गैस बबल डिजीज, ठीक है। ये पर्टिकुलर ये जो डिजीज होता है ये आपके एक्वेरियम fish में बहुत सारा देखने को मिलता है, आपके आ, गिल ब्रीदर fish में बहुत सारे मिलता है, ठीक है। आपको रोहू में दिखता है, कतला में दिखता है, उसके बाद आपके तेलापिया में दिखता है, ठीक है। आपके पेट के नीचे एकदम फूला हुआ रहता है, ठीक है, मुंह ऐसे खुला हुआ है, कोई भी सिम्टम्स नहीं है, मछली मरा हुआ है, तो ये एक ज़्यादा ऑक्सीजन के सैचुरेशन के कारण भी हो सकता है, मतलब होना ही है ऐसे कुछ नहीं है, हो सकता है, ठीक है। 140 150 परसेंट सैचुरेशन अपने को नहीं चाहिए, अपने को चाहिए होता है 80 से लेके 120 तक oxygen saturation level, 100 percent oxygen saturation सबसे बेस्ट होता है। तो दोस्तों ये सब कुछ चीज़ है जो टेक्निकल चीज़ है, आपको जानना है तो करो, नहीं जानना है तो नहीं करो। ये एक एजुकेशनल पर्पस के लिए है, अगर आप जान के करोगे तो आपको कॉन्फिडेंट होगा काम करने के लिए, ठीक है। बाकी कुछ रॉकेट साइंस नहीं है, आप एरिएशन ऑन कर दो, अपना काम करेगा, आपका मछली कल्चर हो गया वो अलग बात है। आपको अगर जानना है, समझना है, आपको कमर्शियली इस चीज़ों को सामने लेके जाना है, तो ये छोटी छोटी चीज़ आपको जानना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। सो, दोस्तों एक चीज़ है जो आपको याद रखना पड़ेगा कि एक टर्म है जिसको बोलते हैं एल्गे ब्लूम या एल्गल ब्लूम, ठीक है। स्पेशली जो लोग GREEN CULTURE करते हैं ना, उनके ये चीज़ बहुत ध्यान से रखना पड़ेगा, ठीक है। जब भी आप देखते हो कि आपके जो Biofloc के जो पानी है ये ग्रीन ग्रीनिश बहुत ज़्यादा हो रहा है, ठीक है, स्पेशली जब उस पानी को आप थोड़ा ट्रांसपेरेंट कोई भी कप पे ले रहे हो या हाथ पे हथेली पे ले रहे हो, उसमें आपको देख देखेगा कि उसमें सब ग्रीन कलर के छोटे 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 you know भूना जैसा बहुत कुछ है, ठीक है।
तो आपको पता चल जाएगा कि भाई इसमें एल्गा बहुत ज़्यादा है, ठीक है, और ये मछली के लिए पॉजिटिव से ज़्यादा नेगेटिव इफेक्ट ज़्यादा करेगा। अगर आपके एल्गे अगर लिमिटेड में है तो आपके कल्चर के लिए एकदम वरदान है। अगर वो बहुत ज़्यादा होता है, जो ब्लूम जिसको बोलते हैं, तो आपका मछली के लिए बहुत घातक है, क्योंकि ये दिन पे आपका डिजॉल्व ऑक्सीजन इतना ज़्यादा करेगा, इतना ज़्यादा शूट करेगा, ठीक है, फिर क्या करेगा रात को एग्जैक्टली वही जो एल्गे है फिर उसको ऑक्सीजन को फिर से वो जो टैंक के ऑक्सीजन को कन्वर्ट कंज्यूम करेगा और कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज करेगा, और दिन में क्या करेगा, कार्बन डाइऑक्साइड एटमॉस्फेयर को लेकर टैंक में आपका ऑक्सीजन क्रिएट करेगा। तो दिन में बहुत ज़्यादा ऑक्सीजन होगा, रात में बहुत ज़्यादा ऑक्सीजन शॉर्टेज होगा, ठीक है। तो ये चीज़ आपकी मछली को बहुत प्रॉब्लम क्रिएट करेगा और बहुत मोर्टेलिटी भी होता है। और आपको ये प्रॉब्लम दिखेगा कि आपको टैंक में देखना कि जब भी एल्गल ब्लूम आता है, आपके मछली का जो चलने का जो क्षमता होता है वो कम हो जाता है, वो धीरे धीरे चलता है, उसके आपके बॉडी आपको उसको टच कर सकते हो, उसको बॉडी में, मछली के बॉडी में नमनेस आ जाता है, तो ये आपको पता चलेगा कि भाई पानी में डिजॉल्व ऑक्सीजन कम है, ठीक है। और अगर आपको दिखता है कि बहुत पानी उतार चढ़ाव हो रहा है और मछली और आपके ऑक्सीजन सैचुरेशन बहुत ज़्यादा है, मछली ऐसे मुंह खोल खोल के ऐसे मर रहा है और कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है, कहीं पे फंगल इन्फेक्शन नहीं है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन नहीं है, तो उसमें चांसेस है कि आपका ऑक्सीजन सैचुरेशन बहुत ज़्यादा है, जिसको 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 सुपर ऑक्सीजन बोलता है, ठीक है, सुपर सैचुरेशन ऑक्सीजन कंडीशन बोलते हैं, ये भी आपके मछली के लिए बहुत हानिकारक होता है दोस्तों। तो दोस्तों इंपॉर्टेंट बात है कि अभी ऑक्सीजन आ, जो सॉल्युबिलिटी है, ठीक है, जो घुलने का जो क्षमता है पानी में, तो ये किस किस चीज़ पर डिपेंड करता है। आप इस आर्टिकल को पढ़ भी सकते हो, नहीं भी पढ़ोगे तो भी चलेगा। मेनली उसमें तीन फैक्टर है जिसको जिसके लिए मेनली डिजॉल्व ऑक्सीजन ज़्यादा होना है क्या कम होना है डिपेंड करता है। पहले होता था टेम्परेचर, मैंने आपको बताया, ठीक है, टेम्परेचर अगर आपको बढ़ता है तो ऑक्सीजन सॉल्युबिलिटी कम हो जाता है, मतलब ज़्यादा टेम्परेचर है तो उसमें डिजॉल्व ऑक्सीजन कम होता है। सैलिनिटी मतलब अगर सॉल्ट लेवल अगर आपको बढ़ता है तो आपके DO लेवल कम होता है। इसीलिए अगर आप समुद्र के पानी लेते हो और आपके पॉन्ड के पानी लेते हो तो समुद्र का पानी 20 परसेंट कम क्षमता होता है एज कंपेयर टू पॉन्ड के पानी में ऑक्सीजन पकड़ने के लिए। मतलब समुद्र के पानी में DO कम होता है, पॉन्ड के टाइम में 20 परसेंट DO ज़्यादा होता है किसी भी एक कंडीशन में, ठीक है। तीसरे बार बात क्या बोलता है कि प्रेशर, अगर आप प्रेशर ज़्यादा इंक्रीज करोगे तो आपका DO ज़्यादा क्रिएट होगा पानी में, ठीक है। ये आपका थंब रूल्स है, बाकी आपको टेक्निकल चीज़ जानना है तो उसको आर्टिकल को थोड़ा सा पढ़ लो, ठीक है। या तो दोस्तों और कुछ चीज़ है कि कौन से कौन से फैक्टर, फैक्टर मतलब जो क्लाइमेटिक फैक्टर है उसके ऊपर आपका डिजॉल्व ऑक्सीजन कैसे चेंज होता है, ये आपको मैं एक एग्जांपल देता हूँ। पकड़ के चलो ये आपके पॉन्ड है, ठीक है, या आपके Biofloc टैंक है, जो भी है आप इसको पकड़ के चलो, ठीक है।
आपको दिखेगा कभी भी जो मिड नाइट होता है, ठीक है, मिड नाइट होता है, आपको दिखेगा डिजॉल्व ऑक्सीजन कम है। ये जो लाइन है ये आप पकड़ के चलो हंड्रेड परसेंट ऑक्सीजन सैचुरेशन वाला लाइन है। मिड नाइट पर आप देखो ग्रीन वाला लाइन है, आपका डिजॉल्व ऑक्सीजन कम है, ठीक है, क्योंकि आपको रेस्पिरेशन चालू होता है। रेस्पिरेशन मतलब ऑक्सीजन कंज्यूम करना और कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज करना, ठीक है, मछली के भी होता है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म से भी होता है। उसके बाद जब ये नेक्स्ट डे जब ये सुबह होना चालू होता है तब आपका डिजॉल्व ऑक्सीजन बढ़ते रहता है, क्योंकि उसमें फोटोसिंथेसिस चालू होता है, ठीक है। फोटोसिंथेसिस मतलब जो आपके ब्लू ग्रीन एल्गे होते हैं, जो आपके नाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया के जो कॉम्बिनेशन में पार्ट होता है फोटोसिंथेसिस बैक्टीरिया, ठीक है, तो वो क्या करता है, उसके ऑक्सीजन क्रिएट करता है एटमॉस्फेयर से कार्बन डाइऑक्साइड लेके, तो इसमें आपको ऑक्सीजन बढ़ता है, ठीक है। जब आप नून मतलब जो दोपहर के टाइम पे होता है एकदम पिक पे रहता है ऑक्सीजन, एकदम हंड्रेड परसेंट से भी प्रॉब्लम ऊपर जाता है सैचुरेशन, क्योंकि उसमें एकदम धूप एकदम ऊपर रहता है और फोटोसिंथेसिस बहुत ज़्यादा होता है पॉन्ड में स्पेशली लेक पे। उसके बाद जब ये शाम हो तो होना रहता है चालू होता है, तब एल्गे या मछली उसका रेस्पिरेशन चालू होता है, फिर डिजॉल्व ऑक्सीजन कंज्यूम करना चालू होता है। एटमॉस्फेयर में कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा आता है तो आपका डिजॉल्व ऑक्सीजन कम होता है। तो अगर आपके डिजॉल्व ऑक्सीजन सच में चार या पाँच दिन में रहता है और आपके पॉन्ड में बहुत या आपके लेक में बहुत एल्गे है, तो पता है तो आपको डिजॉल्व ऑक्सीजन डेफिनेटली वो कम हो जाएगा, क्योंकि एल्गे रात को ऑक्सीजन कंज्यूम करेगा, तो आपको मछली का पूरा वाट लग जाएगा। तो अभी दो क्वेश्चंस होता है कि जब हम एयर पंप हम यूज़ करते हैं तो हमको दिन या रात में सेम प्रेशर दे के हमको यूज़ करना है। देखो अगर आपके पास एक ज़्यादा प्रेशर वाला एयर पंप है, कम प्रेशर वाला एयर पंप है, एक उन्नीस से एक बीस है, जो बीस वाला एयर पंप है ये आप रात में चलाओ, जो उन्नीस वाला एयर पंप है आप दिन में चलाओ, ठीक है, क्योंकि दिन में ऑलरेडी नेचुरली आपके तालाब में या आपके Biofloc टैंक में स्पेशली अगर ग्रीन कल्चर है तो आपके डिजॉल्व ऑक्सीजन क्रिएट होगा। अगर ब्राउन कल्चर है to be very frank all the time आपके ऑक्सीजन सैचुरेशन सेम रहेगा, उसमें जो बहुत ज़्यादा फर्क नहीं करेगा। लेकिन अगर ग्रीन कल्चर है तो ये मैटर करेगा। और आपको कार्बन सोर्स कब ऐड करना है दोस्त, आपको कार्बन सोर्स जो मोलासेस गुड़ वगैरह ऐड करते हो इस टाइम पे ऐड करना है जब आपके डिजॉल्व ऑक्सीजन बहुत ज़्यादा होता है, रिक्वायरमेंट से भी ज़्यादा होता है, क्योंकि अगर आप कार्बन सोर्स ऐड करते हो तो आपका डिजॉल्व ऑक्सीजन कम होना चाहता है, बैक्टीरियल एक्टिविटी बहुत ज़्यादा चालू हो जाता है तो आपका ऑक्सीजन बहुत ज़्यादा कंज्यूम करता है। अगर सपोज आप रात को दे रहे हो तो ऑलरेडी उस पर ऑक्सीजन कम है, बैक्टीरिया मोलासेस मिलकर बैक्टीरिया का एक्टिविटी और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा तो डिजॉल्व ऑक्सीजन और भी कम हो जाएगा, घटने लगेगा। तो आपको मोलासेस इस पर्टिकुलर टाइम पे आपको यूज़ करना है।
और इस टाइम पे, इस टाइम पे आपको अवॉइड करना है। एयर पंप अगर है, एयर पंप आपको इस जगह पे ज़्यादा यूज़ करना है, इस जगह पे ज़्यादा यूज़ करना है, और जो कम ताकत वाला एयर पंप है आपको इस जगह पे यूज़ करना है, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों और एक चीज़ बहुत सारे एक्सपेरिमेंट में पता चला है कि अगर आपके डिजॉल्व ऑक्सीजन बहुत अच्छा है, ठीक है, तो उसमें आपका एफ सी आर में भी इम्प्रूवमेंट मिलता है, ठीक है। अगर आप देखो जहाँ पे 60% या 80% सैचुरेशन से या 140% सैचुरेशन से एयर, उस पर एफ सी आर बहुत ज़्यादा है, ठीक है, एफ सी आर बहुत ज़्यादा है। जहाँ पे आपका सैचुरेशन 100 से लेके 120% तक है, उस पर आपका एफ सी आर कम है, ठीक है। अगर आप इस पे देखते हो कि आपका एफ सी आर अगर, अगर आपको डिजॉल्व ऑक्सीजन आपको सैचुरेशन लेवल पे है तो उस पर आपका मछली का मोर्टेलिटी भी बहुत कम है, ठीक है। तो इन सच डिजॉल्व ऑक्सीजन आपके मछली के मोर्टेलिटी कम करेगा, आपके मछली का ग्रोथ स्पीडी करेगा, ठीक है, और आपके एफ सी आर को भी नियंत्रण में रखेगा, मतलब बेस्ट एफ सी आर देंगे क्योंकि मछली का सेहत अच्छा रहेगा और आपके एफ सी आर भी अच्छा रहेगा। दूसरी भी एक बहुत फेमस एक्सपेरिमेंट हुआ था, ठीक है, नाइल तेलापिया पे, उस पर भी बताया गया था कि जब जहाँ पे थोड़ा सैचुरेशन लेवल ज़्यादा अच्छा था तो उसमें ग्रोथ अच्छा था, जहाँ पे कम था उसमें ग्रोथ बहुत कम था मछली का, और नाइल तेलापिया पे हुआ था, देख सकते हो, ठीक है। जैसे जैसे मैंने आपको बोला था कि जो ग्रोथ रेट जो मछली का होता है ना, इस पे भी डिजॉल्व ऑक्सीजन का बहुत भूमिका है। तो एस जी आर वन और S G R two growth rate दो टाइप का होता है, ठीक है। Specific growth rate one, specific growth rate two, मतलब एक मछली के कल्चर में कुछ particular time initially specific growth rate one होता है, इनिशियल दो तीन महीना, उसके बाद स्पेसिफिक ग्रोथ रेट टू होता है। उसमें देखा गया था जहाँ पे हंड्रेड परसेंट जो या से हंड्रेड से हंड्रेड एक सौ दो पर एक सौ बीस परसेंट जहाँ पे ऑक्सीजन सैचुरेशन है, इस पे S G R one and S G R two बहुत अच्छा था। बट जिसमें सिक्स परसेंट से एटी परसेंट है, इसमें तो वन and टू दोनों ही खराब था। जहाँ पे एक सौ चालीस परसेंट था उस पर इनिशियली मछली बड़ा हुआ था, बट जब एस जी आर टू जब सेकेंड फेज आया था तो मछली का ग्रोथ एकदम अच्छा नहीं हुआ था। इन शॉर्ट सैचुरेशन लेवल अगर 100 से 120 है, मतलब आप पकड़ के चलो 9 से लेके 12 के आसपास पीपीएम, तो मछली का ग्रोथ एकदम सही है, ठीक है। तो दोस्तों आजकल प्रोफेसर येरम सर से थोड़ा बहुत इन्फॉर्मेशन मिलता है, ठीक है, directly indirectly through mail, through virtual communication. तो आ, आप अगर देख सकते हो ना, जो आप दो टाइप का कल्चर यूज़ करते हो, ठीक है, एक आपके होता है हेटेरोट्रॉपिक, एक होता है आपका नाइट्रीफाइंग, ठीक है, जो ऑटोट्रॉपिक बोलते हो, केमो ऑटोट्रॉपिक बोलते हो। जहाँ पे जो पिंक वाला जो आप लाइन देखते हो, रेड वाला, ठीक है, ये आपके होता है ऑटोट्रॉपिक बैक्टीरिया। ये ये, ये अगर आपके टैंक पे डोमिनेशन पे आता है तो आपका डिजॉल्व ऑक्सीजन बहुत ज़्यादा फ्लैक्चुएट होता है, ठीक है, क्योंकि ये दिन में ऑक्सीजन बना बनाता है टैंक पे, रात को कंज्यूम करता है। और अगर आप देखते हो हेटेरोट्रॉपिक बैक्टीरिया जो आपके ये आपके ग्रीन या ब्लू जो भी बोलो, ये जो लाइन है इसका सेम टाइप का पैटर्न रहता है, दिन में बोलो या रात में बोलो, सुबह बोलो, शाम बोलो, तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होता क्योंकि उसमें एटमॉस्फेरिक कोई कंडीशन अप्लाई नहीं होता है। वो एटमॉस्फेयर से ऑक्सीजन ले भी नहीं पाता, उसको आप जितना एरिएशन देते हो सेम एरिएशन रहता है और वो सेम टाइप का आपका ऑक्सीजन का जो मात्रा होता है वो आपके टैंक में बना रहता है। बट आपका ऑटोट्रॉपिक जो बैक्टीरिया होता है उसमें आपको फ्लैक्चुएट करता है, ठीक है। दिन में ज़्यादा फ्लैक्चुएट होता है, रात को ज़्यादा डिप होता है, ठीक है। ये प्रोफेसर एडम सर का ही डेटा है। तो दोस्तों ये आपका DO का पार्ट वन वीडियो है, ठीक है। ये जैसे आपके थोड़ा टेक्निकल बात थे इस पे जो बेसिक लेवल पे थे, आ, क्योंकि अभी मेरे पास बहुत सारे क्लाइंट है, ठीक है, तो मुझे टाइम थोड़ा कम मिलता है। बहुत सारे बड़े बड़े प्रोजेक्ट में ले चुका हूँ एज अ कंसल्टेंट, ठीक है। एक एमपी में आने वाला है और एक लखनऊ में ऑलरेडी है, कलकत्ता में एक प्रोजेक्ट आने वाला है, ठीक है, Bangalore में एक दो प्रोजेक्ट है, बांग्लादेश में एक प्रोजेक्ट है जो मेरा सुपरविजन में चल रहा है। तो क्योंकि काम बहुत बढ़ गया है और अभी लॉकडाउन पे भी मेरे फार्म में बहुत सारे विजिट हो रहा है, ठीक है। तो मैं एक इंग्लिश बैच के लिए एक ट्राई कर रहा हूँ, तो एक अगर जगह मिल गया, क्योंकि घर में भी तो मैं नहीं कर सकता हूँ कोविड नाइन्टीन के लिए, अगर जगह मिलता है तो बहुत जल्दी मैं एक इंग्लिश बैच इनिशिएट करूँगा। ऑलरेडी दस बारह लोग नॉमिनेट कर चुके हैं इंग्लिश बैच के लिए, तो देखता हूँ अगर अपॉर्चुनिटी मिला तो। अभी आपका पार्ट टू भी वीडियो आएगा जिस पे हम इम्प्ली इम्प्लीकेशंस के बारे में बात करेंगे डिसॉल्व ऑक्सीजन का, ठीक है, जो टैंक से रिलेटेड है, ठीक है। तो आ, ये जो चीज़ है ये वन बाय वन आता रहेगा, कनेक्टेड रहेगा। तो ये जो आप वीडियो देख रहे हो ना, डेफिनेटली आप पार्ट टू देखो, नहीं तो फिर आप आ, इस वीडियो को उस वीडियो से आप कनेक्ट नहीं कर पाओगे, ठीक है दोस्तों। और दूसरी बात है कि एक बंगाल में एक बॉटम क्लीनिंग टेक्नोलॉजी के ऊपर बहुत बात चल रही है स्पेशली, ठीक है। तो मैं बहुत जल्दी उस पर भी एक वीडियो बनाऊंगा। फ़िलहाल मैं आपको इतना बता रहा हूँ कि बॉटम क्लीन टेक्नोलॉजी बोल के कोई टेक्नोलॉजी है नहीं है, इट्स जस्ट ए प्रोसेस, ठीक है। एक एक प्रोसेस है, आप बहुत तरीके से कर सकते हो इस चीज़ों को। तो इसमें इसको लेके बहुत हवा मत करो। एक दो दिन में एक वीडियो आ जाएगा बॉटम क्लीनिंग प्रोसेस है क्या, टेक्नोलॉजी है कि क्या है क्या नहीं है, ये बहुत सिंपल है, तो उस पर एक वीडियो बन जाएगा। तो स्पेशली जो बंगाल के दोस्त है, बॉटम क्लीन लेके ज़्यादा कूदो मत, ये सिर्फ एक हवा है, ठीक है, और ये हवा मैं बहुत जल्दी दूर कर दूंगा, ठीक है दोस्तों। Thanks for watching this video, God bless and be safe from COVID nineteen.